हाय एवरीवन, मैं हूँ आरती और स्वागत है आपका Swad recipes में। तो आज हम बनाएंगे चिक की कुरडई की रेसिपी। तो चलिए ये फूली फूली चिक की कुरडई कैसे बनाना है वो देखते हैं। चिक की कुरडई बनाने के लिए यहाँ पर मैंने गेहूं का एक बाउल चिक ले लिया है और ये चिक कैसे बनाना है इसका वीडियो मैंने पहले से ही अपलोड कर दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपके लिए इसकी लिंक मैंने ऊपर आई बटन पर और लास्ट में एंड स्क्रीन में दे दी है, वहाँ पर आप चेक कर सकते हो। और उसके बाद हमारी चिक की कुरडई एकदम सफ़ेद आने के लिए हमें चिक में डाल देना है आधा कटोरी भिगाया हुआ साबूदाना। अब हमें इस साबूदाने को डालना है ग्राइंडर में और ग्राइंडर में डालने के बाद इस साबूदाने में हमें आधा कटोरी पानी डालना है और पानी के साथ इस साबूदाने को हमें अच्छे से ग्राइंड करना है। तो यहाँ पर मैंने साबूदाने को ग्राइंड कर लिया है और आप देख सकते हो साबूदाना हमारा अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। तो इस साबूदाने को हमें छान कर एक बड़े से बाउल में डालना है। साबूदाने को हमें छान कर ही यूज़ करना है क्योंकि ग्राइंड करते वक्त साबूदाने में कुछ मोटे-मोटे साबूदाने के पीसेस रह जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने साबूदाने को अच्छे से छान लिया है और आप देख सकते हो छलनी में साबूदाने के मोटे-मोटे पीसेस बच गए हैं। तो इनको हम साइड में रख देंगे और उसके बाद साबूदाने में हमें डाल देना है हमारा चिक। और चिक डालने के बाद चिक और साबूदाने को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने चिक और साबूदाने को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमें इस चिक को पकाना है। पकाने के लिए यहाँ पर हमें एक बड़ा बर्तन लेना है और उस बर्तन में हमने जिस बाउल से एक बाउल चिक लिया था उसी बाउल से हमें दो बाउल पानी डालना है। और पानी डालने के बाद इस बाउल को हमें गैस के ऊपर रखना है और इस बाउल को ढककर पानी को उबाल आने के लिए रख देना है। तो यहाँ पर हमारे पानी को अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हमें उबलते हुए पानी में डाल देना है दो चम्मच नमक और नमक डालने के बाद गैस को बंद करना है और इस पतीले को हमें गैस से नीचे उतारना है। और उसके बाद पतीले में से हमें आधा बाउल पानी निकालकर साइड में रखना है। ज़रूरत पड़ेगी तो ये पानी हम यूज़ करेंगे। और उसके बाद इस पतीले में हमें इस तरीके से हमारा चीक डालते जाना है और चम्मच से कंटिन्यू मिक्स करते रहना है ताकि इस चिक की हमारे पानी में गुठलियाँ ना बने। और चिक डालने के लिए आप आपके घर का कोई भी एक व्यक्ति की मदद ले सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा चिक पानी में अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इस पतीले को हम गैस के ऊपर रखेंगे और कंटिन्यू चम्मच से चलाते हुए लो फ्लेम पर चिक को दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चिक को तीन मिनट तक पका लिया है और तीन मिनट में आप देख सकते हो हमारा चिक कितना गाढ़ा हो चुका है। और चिक को हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, चम्मच से चलाते रहना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो चिक में बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं बनी है। तो इस चिक को हम चम्मच से चलाते हुए और दो से तीन मिनट तक पकाएंगे।
तीन मिनट के बाद आप देख सकते हो चिक हमारा काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब हमें इस चिक को ढक कर लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। तीन मिनट के बाद थाली को हटा देंगे और हमारे चिक को हमें फिर से चम्मच से अच्छे से मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद हमारा चिक कुरडई बनाने के लिए पक गया है या नहीं वो चेक करेंगे। इस चम्मच को हमें इस तरीके से ऊपर उठाना है और ऊपर उठाने से यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा चिक चम्मच को अच्छे से लटक रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारा चिक अब कुरडई बनाने के लिए पक गया है। और यहाँ पर मैं आपको दूसरा भी एक तरीका बताती हूँ। हमें एक कटोरी में पानी लेना है और पानी से हमें हाथों को गीला करना है और गीले हाथ हमारे चिक को टच करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चिक हमारा हाथों पर नहीं चिपका है। इसका मतलब ये है कि हमारा चिक अब अच्छे से पक गया है। और यहाँ पर हमने जो आधा बाउल पानी निकाल कर रखा था वो पानी यहाँ पर हमने यूज़ नहीं किया है। अब हम इस चिक की कुरडिया बनाएंगे। कुरडई बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कुरडई का माउल ले लिया है और उसमें मैंने चिक भी डाल दिया है। और कुरडई बनाने के लिए मैंने धूप में प्लास्टिक की सीट डाल दी है और इस प्लास्टिक की सीट को मैंने पानी और ऑयल से अच्छे से पोंछ लिया है। और उसके बाद इस प्लास्टिक की सीट के ऊपर हमें इस तरीके से हमारी कुरडिया बनाना है। ये चीक की कुरडई हमें बस तीन राउंड की ही बनाना है। तीन राउंड में हमारी कुरडई बहुत ही अच्छी बनती है और दिखने में यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी कुरडई बहुत ही सफ़ेद बन गई है। तो यहाँ पर मैंने सेम प्रोसीजर से हमारी सारी कुरडैया बनाकर तैयार कर ली है। आप देख सकते हो हमारी कुरडई बहुत ही अच्छी बन गई है। अब हमें ये चीकी कुरडई दो दिनों तक धूप में सूखने के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। दो दिन के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी चिक की कुरडई अब सूख चुकी है और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी कुरडई बिल्कुल भी नहीं चिपकी है और ये बहुत ही अच्छी बनकर रेडी हो चुकी है। तो ये चिक की कुरडई मैं आपको अब तलकर भी दिखाती हूँ। कुरडई तलने के लिए ऑयल को मैंने पहले से ही गर्म कर लिया है। अब गर्म ऑयल में हमें हमारी चिक की कुरडई डालना है और दोनों साइड से कुरडई को दबाते हुए कुरडई को तलना है। तो आप देख सकते हो हमारी कुरडई बहुत ही अच्छे से तल चुकी है। तो यहाँ पर मैं आपको फिर से एक कुरडई तलकर दिखाती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी कितनी छोटी सी चिक्की कुरडई तल कर कितनी बड़ी हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार कुरडई तल ली है। आप देख सकते हो कुरडई बहुत ही अच्छी बनी है और दिखने में बिल्कुल सफ़ेद बन गई है और कितनी छोटी सी हमारी चिक्की कुरडई तलकर कितनी बड़ी हो गई है। यहाँ पर मैं आपको ये कुरडई तोड़कर भी दिखाती हूँ। ये कुरडई बहुत ही सॉफ्ट और क्रिस्पी बन जाती है। तो आप इस कुरडई के रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये कुरडई की रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इस रेसिपी को लाइक कीजिए और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।